सो वेलकम बैक टू माई फ्रेंड्स और माई यूटूब चैनल इसका नाम है एजुकेशन जी तो दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ब्लूप्रिंट बताने वाला हूँ नॉइस का जो एक्जाम है हमारा थर्ड अप्रेल को 2020 का टैन्थ का एक्जाम है इंग्लिस का जिसका कोड है पेपर कोड है 202 ओके तो देखें जो नॉइस के बच्चे है उनके लिए ज्यादा बैठर है यह देखें पॉमेक प्रेस्ट है ताकि वह एक्जाम टाइम में डरेना और इजली अपने कोर्शन सारे करके हैं ठीक है देख ल कोंशन दो कोशन इसमें आपको दिया होता है 15 marks में फैसन नोबर बन कोशन नूमर्ट तो दोणों इजी होते उन्सीन पैसज आपको पता होगा comprehensive क्या होता है मींस होता है कि आपको ऊपर एक format देख पैसें एक च्छोटा से कहानी बनाकर दे देख उसमें से आपको answer ढूणना होता है और fill कुरना होता है तो वैसे question देगा question number 1, question 2, question 3, question 4, question 5, question 6 सबके answer आपको उसी passage के अंदर बीच में होगा वो don't के आपको लिखना होता है ठीक है? easily हो जाएगा sixth part जिसका आता है उसमें होता है A और B जिसका जो चीज पार्ट लिख देगा वो passage के बीची में उस चीज का दूसरे तरह सा मतलब लिखा होता है तो इधर जो meaning लिखा होगा वो passage में ढूनना होगा और उससे मिलता जूलता सब दिसके सामने लिखना होता है same वैसे question number second में भी होता है यह सब first बता है बढ़ता है second part पर section B जो होता है वो आता है आपका writing part 25 marks का होता है तो इसमें आपको third जो आपको दिया होता है sorry question third जो आपको दिया होता है वो आता है आपका conversation between people मतलब कि कुछ लोगों के बीच का conversation बातचीत बता देगा जैसे कि आपको उसके उपर message लिखा होगा जैसे कि suppose आपकी कोई teacher उसने आपको call किया बट आप घर पे नहीं थे बट आपकी mom ने phone उठा है तो आपकी mom से बोला कि क्या केते हैं कल के exam में ये ये आने वाला है and इसकी preparation कर ले sorry again इसकी preparation कर ले बट आप थे नहीं तो आपकी mom में ने सारी चीज़े पूछ ली मैं हम से बोला कि मैं ये message आप तक पहुचा दूंगी तो उसके उपर message लिखना है ठीक है हो जाएगा इसलिए four marks में ओके fourth question आता है आपका letter seven marks का होता है लिख लेंगे और कहेगा उसको पर paragraph बनाने तो paragraph easily बन जाते है like का आपको जो situation दिया होगा बड़ा सा उसी में से कुछ-कुछ point चाट चाट के आप अपने तरफ से एक paragraph बना सकते हो तो हो जाएगा इस format को रट लेना एक्जाम में आपके बड़े मदद आएगा helpful रहेगा section C आपका grammar का portion होता है जो आता 30 marks का 7th question जो होता है वही same चीज पैसेज आपको दे देगा और fill in the blanks आपको भड़ने होते हैं उसमें से ठीक है ए पार्ट में तीन marks होता है भी पार्ट का भी तीन marks का आता है दो पार्ट में यह दिया होता है यह question बढ़ते हैं आट पे question की तरह so 8th question में आपको fill in the blanks वैसे ही दे रहा अख़ा होता है आपको complete करना होता है याद रखे fill in the blanks सबसे ज़्यादा आता और unseen passage English के exam में तो easily low ज्यादा stress नहीं लेना है easily हो जाते है नाइंध question में आपसे verb पूछता है like आपको example में दे देगा कुछ भी कि do है does है कुछ भी do है does है कुछ भी तो उसके उपर आपको लिखना होगा कि क्या है इस पार्ट का verb कौन सा आएगा ठीक है ओके तो बढ़ते है next की तरफ जो है आपका 10 उसमें आपको dialogue दे देगा fill in the blanks आपको fill करने होंगे 3 marks का होता है index speech given होता है आपको fill in the blanks आपको fill करने होते 6 marks में चार option दे देगा उसमें से आपको बोलेगा कि कौन्स option जाना दे बैटर है उसके उपर आपको tick लगाना होगा वो blank आपका finish 6 marks काता है section D होता है आपका literature का 30 marks काता है जिसमें पहला question आपका होता है statement देदेगा एक और बोलेगा इसको fulfill कौन्स option कर रहा है उसको पर tick लगा दे होगा 14 question में आपको poem दे देगा उसी पर question answer बनाने होंगे question दिये होता है answer आपको poem इसे ढूंद के लिखना होता है यह सारे आपको अगर stories और poem याद है तो आप easily लिख लोगे chapters के one word question एक question आता है जिसमें आप से सीधा बोलता है कि इस question का answer सिफ one word में दो उसको कहता है फिर again question number 16 में unseen passage आता है जो आपके literature का है means कोई भी story आपके book का दे देगा या poem उससे regarding question 17 भी same as ऐसा ही होता है then आपका question 18 जो होता है जो स्टेटमेंट वही फुल्फिल जैसा आपको बता है मैंने 13 question 18 भी same होता है fill in the blanks होता है question number 19 जो होता है वो question answer होता आपका literature के part का जो आपको 30 स 40 words की बीच में लिखना होता है easily लिख सकते हैं जासे कितना 5 से 6 line में हो जाता है 30 40 words okay and question number 20 जो last आपका इसमें आपको एक question दिया होता है दो question given होते है बट आपको कोई एक करना होता है 100 words का आपको करना होता है तो इसे के जाद वीडियो end करते हैं और hope आपको अच्छा लगा जिन भी 10th बच्चे noise के exam है उनके लिए यह format helpful round तो exam में जरूँ इसको prepare करके जाए और आपके अच्छे marks आए यह यह मेरी आसा है तो मिलते है next video में thank you and bye bye